जिनपर नेनी ताल के लाल को अविधान सभा छेतरों में आवारा पशुओं से राहगिरों की हो रही दुर्घटनाओं को रुपने के लिए भागपा माले और अखिल भारती किसान महासभा ने तहसल परसर मिधाना प्रदेशन किया इसके साथ ही उन्होंने आवारा पशुओं से होने वाली दुर्घटनाओं के इमरितकों को मुआज़ा दे जाने की मांग भी की यदि उसके बावजूद कोई कारवाही नहीं की गई तो तीन सपताबाद रूट पर जान लेवा बन रहे आवारा पशुओं को तहसल कार्याले में लाकर बान दिया जाएगा जिसकी जिम्मेदारी प्रिशासन की होगी जोरान अकिल भारते किसान महासभा के प्रदेश धक्ष आनन सिंग नेगी ने कहा कि गोरक्षा कानून बनने के बाद पशुपालकों के बच्छिया बच्छा बैल गाय की बिक्री नहीं होने से पशुधन को आवारा छोड़ना प फशलों को भी खा रहे हैं तो इसने पूरा समाज का जो ताना बाना है जो हमारा एक आप जो इंकम का एक सादन था या जो हमारी जीड सी कहिए आए इंकम की जो आम जो घरीव आदमी की जो पालन उस पालन को छीनने के लिए जो सरकार ये गोबंस संग्रक्षा अधिनियम 2007 साथ जो बनाया है यह हमने लगातार मांग कि है हमने पहले जो पहला सत्र गिजान सभागा हुआ था 2022 में इसी तहसील परिसर से उसको मुख्यमंत्री को ग्यापन भेजा कि इनको इस उसको जो है रद किया जाए यदि आप इसको रद नहीं करते हैं तो सरकार इसको खरीदे तो गाय का एक निश्यत मूल रग ले लगातार हम देख रहे हैं कि फिती किसानी चौपट है लगातार बटना है हो रही है और इसको लेकर के लोग लगातार उठाबे रहे हैं हम लोगों ने ही पहले भी मुख्यमंत्री को भी तमाम लोग मुख्यापन दिया लेकिन सरकार तो अबल्गों को खुड़ासिन बनी चीजित बनी बनी है तो आज एक चेतावनी देने के लिए लगातार माले दावादा की ओड़ते कि अकर तीन हबते के भी तर इस पूरे च्चेत्र में लालकुमा बिंदुकता की च्चेत्र में जो आवारा परशू है तो सरकार की पुरी में करना कर दो